यह तीन बातें करो, 8 दिन में जिंदगी बदल जाएगी। इसके बारे में मैं आज बातचीत करने वाला हूं। मेरा नाम है Dr. Deepak kelkar. मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूं। महाराष्ट्र में पिछले 37 साल से अकोला में प्रैक्टिस कर रहा हूं। हर एक व्यक्ति चाहता है कि मैं मेरी जिंदगी में बहुत सफलता पाऊं, बहुत ऊंचाई हासिल करूं, मगर लोग कुछ करने को तैयार नहीं रहते हैं। कुछ करना पड़ता है, कमिटमेंट्स करनी पड़ती है, जबान देनी पड़ती है, एक्शंस लेनी पड़ती है। मैं आपको जो बता रहा हूँ तीन चीजें, यदि आप सिर्फ 5-10 मिनट उसको देते हैं रोज, तभी आपकी जिंदगी में 8 दिन में बदल जाएगी। तो पहली चीज कौन सी है? नंबर 1, आप विजुअलाइजेशन करो। और रोज विजुअलाइजेशन करना जरूरी है। डेली आपको जो भी चाहिए, आपको घर चाहिए, बंगला चाहिए, मकान चाहिए, गाड़ी चाहिए, आपको सक्सेस चाहिए, business बड़ा करना है, सीखना है, एजुकेशन लेना है, जो भी आपको चाहिए उसका विजुअलाइजेशन, उसकी तस्वीर बनाना, उसका इमेजिनेशन करना, और वो सिचुएशन में हूं, मैंने वो किया हुआ है, मैंने वो हासिल किया है, जैसा वो मतलब डन डील है, हो चुका है मेरे लिए वैसा। तो वो यदि आप करते हैं तो डेफिनेटली आप सफलता पाओगे। हर जो खिलाड़ी है, हर ओलंपिक में भाग लेने वाला खिलाड़ी होगा तो वो विजुअलाइजेशन करके ही जीतता है। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस आप विजुअलाइजेशन करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा है। देखो, ऐसा बोला जाता है कि जो जंग है वो जीता जाता है वॉर रूम में। Wars they are won in the war rooms, ऐसा बोला जाता है। वैसे सफलता जो है वो पहले अपने कमरे में सफलता पाई जाती है और बाद में एक्चुअली परिस्थिति में या एक्चुअली घटनाओं में होती है। जो भी चीज़ है वो दो बार बनती है, एक बार दिमाग में बनती है चित्र के रूप में और एक बार एक्चुअल बनती है। अपना मकान बनाते हैं तो हम दो बार बनाते हैं, एक बार ड्राइंग बनाते हैं, तस्वीर बनाते हैं, उसका डिटेल्स बनाते हैं और बाद में एक्चुअल मकान बनाते हैं। वैसा इसका है। तो विजुअलाइजेशन करने से अपने सबकॉन्शियस माइंड में उसका चित्र पक्का बैठ जाता है, उसका प्रोग्रामिंग हो जाता है और आप एक्शन लेने के लिए मजबूर हो जाते हो। मजबूरता से आपको एक्शन लेनी पड़ेगी। एक्शन लेना आपके लिए मतलब एक नॉर्मल हो जाएगा, एक हैबिट हो जाएगी। नंबर 2 जो है कि अपनी दिन भर की जो गलतियां हैं वो रात को लिख के रखो। क्या है कि गलती करना कोई खराब नहीं है, गलती किए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। गलती करेगा कौन? मनुष्य प्राणी गलती करेगा, तो गलती करना कोई प्रॉब्लम नहीं है। इतना ही है कि दोबारा वही गलती मत करो। ऐसा बोला जाता है कि जो गलतियों से सीखता नहीं है वो मूर्ख आदमी है। अपने गलतियों से सीखो, वो होशियार आदमी है। और अति होशियार आदमी जो है, इंटेलिजेंट, वो लोगों की गलतियों से सीखता है।
कम से कम अपनी गलती से सीखो। तो गलतियां लिख के निकालो रात को सोने के समय, और वो दोबारा मैं ऐसी गलती रिपीट नहीं करूंगा ऐसा प्रण कर लो। ये रात को करना है। तीसरा, जो आपने छोटे से छोटे यश सफलता संपादन किए वो लिख के रखो, क्योंकि आप सिर्फ गलतियां निकालोगे और लिखोगे तो आपको बुरा लगेगा, आप डाउन हो जाओगे। इसलिए आप दिन भर में आपने छोटी से छोटी कौन सी अच्छी बात की वो लिखो, उससे आपको बल मिलेगा दूसरे दिन और ज्यादा काम करने के लिए। तो कौन से कौन से यश मिला है, कौन सी सफलता मिला है, मैंने आज किसको मदद किया क्या, आज मुझे कोई नई ऑर्डर मिली क्या, आज मैंने किससे अच्छी बात की क्या, नए दोस्त मैंने जोड़ लिए क्या, आज कौन सी नई एक्शन मैंने ली, और नहीं ली होंगी तो वो भी लिखो कि आज मैंने कुछ भी नया काम नहीं किया, कल मैं ये नया काम करने वाला हूँ, कल मैं ये नई एक्शन लेने वाला हूँ। और यदि आप करते हैं छोटी छोटी एक्शन आप रोज लेते हैं, उसको बोलते हैं काइजन टेक्निक। काइजन टेक्निक ये बोलता है कि छोटी छोटी एक्शन रोज ले लो, 365 एक्शन यदि आपके एक साल में हो जाएंगे तो आप कितने बड़े हो जाएंगे। कहना है, कहना का मतलब क्या होता है? Constant and never ending improvement, कहना है लॉन्ग फॉर्म। तो आप करेंगे तो डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी। ये चीज आप 8 दिन करो, आपका लाइफ 8 दिन में बदल जाएगा। वीडियो आपको अच्छा लगा जो लोगों को शेयर करो। Thank you very much. Sex समस्याओं के बारे में मेरे काफ़ी सारे वीडियोज़ हैं, उसका हमने एक ऑनलाइन वीडियो रिकॉर्डिंग करके वर्कशॉप, एक कोर्स बनाया हुआ है। वो कोर्स जो है ऑनलाइन कोर्स, उसमें करीब करीब 60 वीडियोज़ हैं और उसमें हिप्नोटिज्म की भी है कि हिप्नोटिज्म के माध्यम से नपुंसकत्व, शीघ्र पतन ये कैसे ठीक करना और काफ़ी सारी सेक्स समस्याओं के बारे में जानकारी दी हुई है। वो समस्याओं की जानकारी से आपकी सभी सेक्स समस्याओं का समाधान हो सकता है। तो ये आप ऑनलाइन रिकॉर्डिंग कोर्स जो है, तो ये ऑनलाइन रिकॉर्डेड कोर्स आप हमारे ऐप से ले सकते हैं। उसका डिस्क्रिप्शन नीचे दिया हुआ है, लिंक दी हुई है ऐप की। और वैसे ही आप टेलीग्राम ग्रुप से आप यदि जुड़ जाते हैं, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाते हैं या आप वेबसाइट से, तो आपको ये ऑनलाइन कोर्स के बारे में जानकारी हो जाएगी। ये ऑनलाइन कोर्स करके आपके सभी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। आप नीचे जो नंबर दिए उसके ऊपर भी कॉल करके वो ऑनलाइन कोर्स खरीद सकते हैं। इंस्टा मोजो की भी लिंक दी हुई है, उसमें आप डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं। Thank you very much.